Capital smart city का इंटरचेंज लाहौर इस्लामाबाद मोटरवे पे ऑपरेशनल हो चुका है। इस इंटरचेंज का capital smart city के मेंबरान को क्या बेनिफिट होगा, आज के इस वीडियो में हम वो डिस्कस करेंगे। First of all investor category and second is कि जिन्होंने एंड यूज़र पॉइंट ऑफ व्यू से रिहाइश इख्तियार करनी है उनको क्या बेनिफिट पास होगा। First of all capital smart city वो सोसाइटी है, पाकिस्तान की पहली प्राइवेट सोसाइटी है जिन्होंने पाकिस्तान के सबसे बड़े फ्लैगशिप रोड पे अपना प्राइवेट इंटरचेंज लिया है। तो capital smart city का ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है। पाकिस्तान की रिकॉर्डेड हिस्ट्री में एटलीस्ट इतनी बड़ी, इतने कम टाइम में इतनी बड़ी अचीवमेंट किसी और हाउसिंग प्रोजेक्ट के पास नहीं है। तो ये तो क्या पहला capital smart city ने इंटरचेंज की जिस तरह कमिटमेंट की थी उसको ऑनर किया है हर लिहाज से। एम टैग के बाद पब्लिक के लिए ओपन होना एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है। अब आते हैं जी इनका मेंबर्स को क्या बेनिफिट पास होगा। फर्स्ट ऑफ ऑल इसमें एक मेंबर्स वो हैं जिन्होंने यहाँ प्लॉट परचेज किए थे कि कितने का खरीदा है, कितने का बेचेंगे और कितने टाइम बाद, यानी कि प्रॉफिट की गर्ज से, यानी इन्वेस्टमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से खरीदा था, उनका रिहाइश के एतबार से यहाँ पे कोई प्लान नहीं है। सेकंड is कि जिन मेंबर्स ने यहाँ पे रिहाइश इख्तियार करनी है उन मेंबर्स को क्या बेनिफिट पास होगा। तो पहले बात करते हैं इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से। इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से फौरन अगर राइट now देखें तो मार्केट के अंदर जाहिर सी बात है सेल परचेज का जो ट्रेंड है वो दोबारा से आगाज़ हो जाएगा। अभी जो मार्केट में बिल्कुल जिस बात की स्पीड थी बहुत स्लो हो गई थी, तो सेल परचेज की स्पीड में इंक्रीज होगा इस मोटरवे इंटरचेंज की तरफ से, क्योंकि मार्केट में अभी डेली बेस पे अब आप देखेंगे तो अगले एक साल के अंदर आप ड्यूरेशन में देखेंगे कि capital smart city के अंदर प्राइसेस ऑलमोस्ट डबल हिट करेंगी। कैसे हिट करेंगी? क्योंकि अभी राइट now जब से capital smart city लॉन्च हुआ है, जितने लोगों ने capital smart city की साइट पे अब तक टोटल पाँच से छः सालों में विजिट किया है, उतने लोग आप देखेंगे एक साल में विजिट करते हुए, क्योंकि पब्लिक इंटरचेंज है। कोई भी इंडिविजुअल अगर यहाँ से इस्लामाबाद से लाहौर जा रहा है तो उसके लिए एक्सेस है, वो capital smart city इंटरचेंज पे जा सकते हैं। कोई भी इंडिविजुअल जो इस्लामाबाद से लाहौर से इस्लामाबाद आ रहे हैं उनकी भी एक्सेस है, वो डायरेक्टली capital smart city की साइट पर जा सकते हैं। तो जब डिमांड बढ़ेगी, फुटफॉल बढ़ेगा, तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे प्राइसेस में जंप आएगा। तो तीन सौ पैंसठ दिनों के विंडो में उन मेंबर्स को होपफुली इंशाअल्लाह ताला तकरीबन हंड्रेड परसेंट के आसपास प्रॉफिट होगा, जस्ट because कि वहाँ पे फुटफॉल बढ़ेगा और डिमांड बढ़ेगी। अब सेकंड वो मेंबर्स हैं जिन्होंने यहाँ पर रिहाइश इख्तियार करनी है, उनको क्या बेनिफिट पास होगा। वो मेंबर जिनकी कोई गवर्नमेंट जॉब नहीं है, यानी कि वो दारुल हुकूमत सेंटर इस्लामाबाद में कोई सरकारी मुलाजिम नहीं है, जिनका प्राइवेट बिजनेस है, उन मेंबर्स के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा। जिनकी जॉब है उनको तो बेनिफिट नहीं होगा, क्योंकि वहाँ पे डेली बेस पे वहाँ से यहाँ कम्यूट करना इज़ not easy, और अभी मेट्रो भी ऑपरेशन नहीं है वहाँ पे, तो उन लोगों के लिए थोड़ा डिफिकल्ट होगा। बाकी जो मेंबर स्पेसिफिकली जिनका smart city से रिलेटेड बिजनेस है या इन जनरल जिनका कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड है या IT से रिलेटेड है या किसी भी बिजनेस के लिहाज से जो capital smart city की साइट पे सेटअप करना चाहें तो उनके लिए बहुत बड़ी विंडो है। क्योंकि अगर आप डाउनटाउन इस्लामाबाद में देखें तो चार मरले की प्राइस में आप capital smart city में आज जो है फॉर एग्जांपल चार कनाल का प्लॉट ले सकते हैं। अगर देखें चार मरले का जो घर है आपका जी थर्टीन में उसकी प्राइस है अराउंड को चार साढ़े चार करोड़, तो उतने का capital smart city में चार कनाल का प्लॉट ले सकते हैं। तो ये इतना बड़ा डिफरेंस है, मतलब इतना बड़ा डिफरेंस आमतौर पे नंबर्स में बहुत कम होता है। Capital smart city के बाद आज की डेट में एडवांटेज है, अगले साल एडवांटेज कम हो जाएगा। रिहाइश के एतबार से क्यों बेनिफिट है कि अगर आपका ताल्लुक इस्लामाबाद जो है वो नेटिवली लोकल्स का शहर नहीं है। जैसे पंजाब में कोई भी आप शहर देखें, फैसलाबाद, लाहौर, गुजरांवाला, तो वहाँ पे अगर आप देखें तो लोग सेटल्ड हैं कई सालों से, मतलब सदियों से सेटल्ड हैं, मतलब 500 साल से, 600 साल, 700 साल, जनरेशन की तरफ से सेटल्ड हैं। इस्लामाबाद जो है ना वो बेसिकली 1958 में कैपिटल बना था, तो इस्लामाबाद के अंदर लोकल आबादी नहीं है। मोस्टली लोग जो हैं जो आपकी सराउंडिंग एरियाज हैं वहाँ से मूव किए हुए हैं इस्लामाबाद में, या पाकिस्तान के किसी भी अच्छे एरिया से, डेवलप्ड एरिया से उठ के इस्लामाबाद मूव किए, क्योंकि पाकिस्तान का कैपिटल है, दारुल हुकूमत है। तो capital smart city जो है उसको ये एडवांटेज मिलेगा कि जो मेंबर्स स्पेसिफिकली गुजरांवाला, सियालकोट, फैसलाबाद, सरगोधा, खारियाँ, ओकाड़ा, इस बेल्ट से पंजाब की 63% आबादी से जिनका ताल्लुक है, वो मेंबर्स अगर वहाँ पे रिहाइश रखेंगे तो उनके लिए बेनिफिट ज़्यादा है, क्योंकि उनको इस्लामाबाद से निकल के कम्यूट करने में बहुत आसानी है। एयरपोर्ट आपका 5 मिनट की ड्राइव पे है, सेंटर डाउनटाउन इस्लामाबाद 15 मिनट की ड्राइव पे है, तो उन मेंबर्स को सबसे ज़्यादा बेनिफिट होगा। और मेरा ख्याल है कि इनिशियली इन शहरों के जो मेंबरान हैं वो पहले साइड पर मूवमेंट स्टार्ट करेंगे, पहले आके रिहाइश अख्तियार करेंगे। रीज़न इज़ कि उन्होंने डेली बेसिस पे ना सही तो एटलीस्ट मंथली 2 दफ़ा या 3 दफ़ा वापस अपने होम टाउन में कम्यूट करना होता है, तो उनके लिए काफ़ी आसानी हो जाएगी। ऑन द अदर हैंड जिन मेंबर्स ने इस्लामाबाद में यहीं के नेटिव यहाँ जॉब करते हैं, उन्होंने अगर मूव करना है उनके लिए भी depending on their personal vehicle, depending on their personal preference, उनके लिए भी आसानी है। बट 15-20 मिनट्स का उनको जो कम्यूट है वो उनको एडिशनल करना पड़ेगा as compare to downtown Islamabad अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हैं। दूसरी तरफ जो प्राइवेट सेक्टर के बिजनेसमैन हैं, जिनका प्राइवेट सेक्टर में बिजनेस है, स्पेसिफिकली आईटी का बिजनेस, कंस्ट्रक्शन का बिजनेस, उसके अलावा जितना भी आपका होलसेल का बिजनेस होगा अगर आप करना चाहें तो capital smart city उसके लिए मोस्ट प्राइम लोकेशन है। क्यों? मोटरवे पे एक्सेस है, डायरेक्टली आप किसी भी शहर से कम्यूट करना चाहें, जैसे हम सेंटर डाउनटाउन इस्लामाबाद से लाहौर कम्यूट करना चाहें तो लेट्स से 4 घंटे की ड्राइव है। 4 घंटे की ड्राइव में से 1 घंटा तो मैं इस्लामाबाद के अंदर वो जो सिग्नल्स और ये वो छोटे मोटे क्रॉस करने में इस्लामाबाद से एग्जिट लेने में लग जाता है, वो डिस्टेंस आपका कट ऑफ होगा। अगर वहाँ पे रहते हैं तो वहीं से आप इजीली कम्यूट कर सकते हैं। तो देखने में ये बात अभी आने वाले दिनों में पता चलेगी कि एक साल के अंदर फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे रेंट से कितने जंप आते हैं और सेकंड इज़ कि कितने लोग कैपिटल स्मार्ट की साइड पे मूव करना प्रेफर करते हैं depending on the selection of their home town. अगर वो पंजाब के किसी रीजन से ताल्लुक़ रखते हैं तो डेफिनेटली उनकी प्रेफरेंस होगी वहाँ मूव करें, क्योंकि मैंने आपको रेफरेंस कोट कर दिया है कि डाउनटाउन इस्लामाबाद में जितने में आपको 4 मरले का प्लॉट मिलता है वहाँ पे आपको 4 कनाल का प्लॉट, 4 मरले का घर मिलता है यहाँ पे, वहाँ पे आपको 4 कनाल का प्लॉट मिल जाता है। 2 कनाल का प्लॉट आप इजीली ले सकते हैं वहाँ पे इस प्राइस में। आप कनाल का घर बना सकते हैं वहाँ पे, लेट्स से कनाल का प्लॉट परचेज करें, करोड़ सवा करोड़ की प्राइस में बाय करें, उसके बाद कंस्ट्रक्शन करें तो पाँच साढ़े पाँच करोड़ में कंस्ट्रक्शन में कनाल का घर बन जाता है। तो मेरा ख्याल है कि ये मेंबर्स के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट पास होगा जो मेंबर्स वहाँ पे प्योरली डे वन से रिहाइश के एतबार से लेना चाहेंगे, क्योंकि कैपिटल स्मार्ट जो फैसिलिटीज़ ऑफर कर रहे हैं वो डाउनटाउन वाली ही फैसिलिटीज़ हैं, with a better location, with better access and with better distance from the new Islamabad airport and downtown Punjab commute करने के लिए। Well this was it from day. अगर आप कैपिटल स्मार्ट या लाहौर स्मार्ट या बुकिंग वाले कुछ मालूमात चाहिए तो देख रहे राब्ता करें। इसके साथ साथ हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan solutions dot com. अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।